Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम पढ़ेंगे biochemistry and clinical pathology subject में first unit introduction to biochemistry और उसका स्कोप पढ़ेंगे और cell and its biochemical organisation. Full detail video है, वीडियो को पूरी एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि आपने biochemistry स्टार्ट नहीं की। तो आज हम स्टार्ट करेंगे पहली यूनिट से और आप हमारी हर एक वीडियो देखना, आपको एक एक टॉपिक लाइन सिलेबस वाइज मिलेगा क्योंकि सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर हम चलते हैं तो उसकी कोई डाउट नहीं रहता है, तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो वीडियो के अंत ज़रूर देखना प्लीज़। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं biochemistry की डेफिनेशन से। तो it is a study of chemical compounds. जो हम biochemistry पढ़ते हैं उसमें हम केमिकल कंपाउंड्स की स्टडी करते हैं जो कि जुड़े होते हैं। एसोसिएटेड का मतलब होता है जुड़े होते हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स से, मतलब ह्यूमन बीइंग से, एनिमल्स, ये सारी चीज़ें। ठीक है, हम इसमें क्या है केमिकल कंपाउंड्स हमारी बॉडी किससे बनी हुई, केमिकल्स ही तो है हमारी बॉडी में। कार्बन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ये सारी चीज़ बायोमोलिक्यूल्स हैं जो जुड़ जाती हैं, फिर वो केमिकल रिएक्शन करते हैं हमारी बॉडी में, तो वही होती है biochemistry. हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स में केमिस्ट्री का पढ़ना biochemistry कहलाता है। इसको जो फादर थे biochemistry के वो कार्ल अलेक्जेंडर थे, न्यू कार्ल अलेक्जेंडर न्यूबर्ग इनका नाम था। 1903 में बताया था उन्होंने। फिर अगर हम दूसरी तरीके से देखें biochemistry की डेफिनेशंस, तो biochemistry is a branch of science. Biochemistry हमारी विज्ञान की वह शाखा है जिसमें which express the chemical process. हमारी बॉडी में जितनी भी केमिकली प्रोसेस चल रही हैं, जितनी भी हम कोई भी एक्टिविटी कर रहे हो उसके वो जब होती है तो कोई भी केमिकल प्रोसेस चलती है हमारी बॉडी में और कोई वो किसी लिविंग ऑर्गेनिजम्स में चल रही हो तो ये हमारी biochemistry कहलाती है। और दूसरे वर्ड्स में अगर हम इसको देखना चाहें, it is laboratory based science. ये एक जैसे लेबोरेटरी पे निर्धारित एक विज्ञान की शाखा है जो कि ब्रिंग करती है टुगेदर, दोनों चीज़ों को वो मिलाती है। बायो मतलब बायोलॉजी को भी मिलाती है, लिविंग को और केमिस्ट्री को मिला के जो हमें नॉलेज मिलती है केमिकल के बारे में, क्या क्या टेक्निक्स के बारे में, तो उसको हम biochemistry के अंतर्गत पढ़ते हैं। Biochemistry is basic science which deals is chemical nature and chemical behaviour of living organisms. हमारे जो शरीर में जितनी भी केमिकल रिएक्शन हो रही हैं, केमिकल नेचर क्या है किसी कंपाउंड का, क्या बिहेवियर है उसका, वो हम biochemistry में पढ़ते हैं। फिर देखते हैं definition of clinical pathology. The branch of pathology, एक पैथोलॉजी की वह शाखा जो कि डील करे स्टडी ऑफ डिसीज से, किसी भी डिसीज़ के के बारे में स्टडी करना कि वो डिसीज़ कैसे हो रही है हमारी बॉडी में, केमिकल के थ्रू, माइक्रोस्कोपिकल, सेरोलॉजिकल एग्जामिनेशन, ये सारी चीज़ें हम किसी भी डिसीज़ की करते हैं तो उसको हम कहते हैं क्लिनिकल पैथोलॉजी। अब हम देखते हैं सेरोलॉजिकल एग्जामिनेशन क्या होता है। The science dealing with the immunological property. हमारी बॉडी का जो सीरा में ब्लड के अलावा उसकी टेस्ट करना तो सेरोलॉजिकल एग्जामिनेशन कहलाता है। अब हम देखते हैं ऑब्जेक्ट ऑफ biochemistry कि हम जब biochemistry पढ़ रहे हैं तो उसका मतलब क्या है biochemistry का पढ़ने का। तो biochemistry हम किस लिए पढ़ते हैं? आइसोलेशन, मतलब कोई भी टिश्यू है उसको पता करना, आइसोलेट करके हमारी बॉडी से निकाल के उसके बारे में पढ़ना biochemistry. Structure and education and the determination of mode of action of biomolecule की हमारे बॉडी में किसी एडुकेशन का मतलब होता है एलुडिक एलुसिडेशन का मतलब होता है स्ट्रक्चर के फंक्शनल ग्रुप के बारे में पढ़ना, कि जो हमारे बॉडी में बायोमोलिक्यूल्स हैं, मतलब जो कार्बन, हाइड्रोजन, ये सारे जो बायोमोलिक्यूल्स हैं वो हमारी बॉडी में किस तरीके से उसके स्ट्रक्चर है, किस तरीके से वो वर्क करते हैं, कहाँ पे क्या रहता है हमारी बॉडी में, इसके बारे में पढ़ते हैं biochemistry में। इसलिए हम biochemistry पढ़ते हैं। आइडेंटिफिकेशन ऑफ डिसीज मैकेनिज्म कि हमारी बॉडी में किस तरीके से डिसीज़ हो रही है उसकी हम आइडेंटिफिकेशन करते हैं। स्टडी ऑफ मेटाबॉलिज्म, हम मेटाबॉलिज्म पढ़ते हैं कि हम जब खाना खाते हैं फिर वो कैसे मेटाबॉलिज्म होता है हमारी पूरी बॉडी में, वो पढ़ते हैं। ऑन्कोजीन्स पढ़ते हैं, कैंसर सेल में जो होते हैं उसकी स्टडी करते हैं। The relationship of biochemistry with genetics, physi-, physiology, immunology, pharmacology and toxicology की हमारी जो biochemistry है वो हमारी फिजियोलॉजी, इम्यूनोलॉजी, फार्माकोलॉजी से किस तरीके से जुड़ी हुई है, इसके बारे में पढ़ते हैं। अब हम पढ़ते हैं कि biochemistry envelop the study of, जो biochemistry हम पढ़ते हैं वो किस तरीके से हर चीज़ को कवर करी है। Chemical constitute of liver matter को कवर करती है। Chemical change which occur in the organism during variation, जब हम उनकी वेरिएशन होता है हमारी बॉडी में, एब्जॉर्प्शन होता है, डाइजेशन होता है, एक्सक्रीशन होता है, तो किस तरीके से बायो, बायोमोलिक्यूल्स या biochemistry वर्क करती है। केमिकल चेंज होता है हमारे, जब ग्रोथ होती है, हम जैसे मल्टीप्लाई करते हैं, हमारी लंबाई बढ़ती है, कोई भी ऑर्गेनिज्म एक से दो बन रहे हैं तो किस तरीके से बन रहे हैं उसके बारे में पढ़ते हैं। अब हम पढ़ते हैं बायोमोलिक्यूल्स क्या होता है। तो बायोमोलिक्यूल्स क्या होते हैं कि बायोमोलिक्यूल्स और ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं जो हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स में प्रेजेंट रहते हैं, लिविंग बीइंग में, लिविंग सिस्टम में प्रेजेंट रहते हैं। इन सबसे ज़्यादा बायोमोलिक्यूल हमारी बॉडी में कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, जिस, जिस चीज़ से हमारी बॉडी मिलके बनी है वही हमारा बायोमोलिक्यूल है। देखो बायो का मतलब होता है लिविंग, मॉलिक्यूल्स का मतलब होता है नाइट्रोजन, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये सारी चीज़ें। तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हो वही बायोमोलिक्यूल कहला जाते हैं। अब वो उसके बेसिस अलग है, कोई छोटे होते हैं कोई बड़े होते हैं। जैसे कि मैक्रो मॉलिक्यूल, मैक्रो का मतलब होता है लार्ज और माइक्रो का मतलब होता है छोटा। ये दो तरीके से डिवाइड है, मैक्रो मॉलिक्यूल और माइक्रो मॉलिक्यूल्स में। तो बायो मैक्रो मॉलिक्यूल्स वो बड़े साइज के होते हैं, they are very large complex organic molecule होते हैं, जिनका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। They are important macro molecule.
जैसे कि कार्बोहाइड्रेट में पॉलीसेकेराइड हो गया, ये हमारा मैक्रोमोलिक्यूल होता है। प्रोटीन हो गया, लिपिड हो गया, न्यूक्लिक एसिड हो गया, तो ये हमारे मैक्रोमोलिक्यूल्स के अंदर आते हैं। All the macromolecules are made up of mainly simple small building blocks. जैसे कि हमारे जो मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं वो मोनोमर और मोनोमर से मिलके बने होते हैं जो कि पॉलीमर बनाते हैं। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं बायो माइक्रोमोलिक्यूल्स। ये बहुत सिंपल और छोटे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल होते हैं जिनका मॉलिक्यूलर वेट बहुत ही कम होता है। ये ज़्यादातर बिल्डिंग ब्लॉक्स की तरह इसको देखा जाता है और इनको मोनोमर और सब यूनिट कहा जाता है। जैसे कि जो हमारा ग्लूकोज है वो, वो ग्लूकोज का जो मोनोमर है, ग्लूकोज एक मोनोमर है कार्बोहाइड्रेट का, अमीनो एसिड मोनोमर है प्रोटीन का, फैटी एसिड मोनोमर है लिपिड का। इसी तरीके से आरएनए और डीएनए मोनोमर होते हैं न्यूक्लिक एसिड का। अब हम देखते हैं स्कोप ऑफ biochemistry कि हमारी जो biochemistry है उसका कहाँ कहाँ पे स्कोप है। तो biochemistry deal with the chemical nature, structure and function of biomolecules. जो हमारी biochemistry है वो डील करती है केमिकल नेचर, उसके स्ट्रक्चर और फंक्शन से। मॉडर्न biochemistry है टू ब्रांच, दो ब्रांच है हमारे biochemistry की, डिस्क्रिप्टिव biochemistry और डायनेमिक biochemistry. डिस्क्रिप्टिव biochemistry में होता है it deals with the quantitative and qualitative characteristics और of the various cell compound. मतलब जो हमारे सेल प्रेजेंट होती है हमारी बॉडी में उसकी क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव स्टडी डिस्क्रिप्टिव biochemistry के अंतर्गत आती है। अब हम पढ़ते हैं dynamic. It deal with the structure of the nature. मतलब जैसे जो अगर कोई भी केमिकल प्रेजेंट है हमारी बॉडी में तो ज़रूरी है उसमें कोई ना कोई फंक्शनल ग्रुप लगा होगा कि उसके मैकेनिज्म के बारे में पता करना कि वो हमारी बॉडी में किस तरीके से वर्क कर रहा है। Many new discipline has been emerge from the biochemistry such as enzymology. मतलब जैसे हमारे बॉडी में कोई ब्लड है या कोई भी रिएक्शन चल रही है केमिकल्स के बीच, तो वो किस तरीके से वर्क कर रही है उसका पूरा मैकेनिज्म की पढ़ाई हम करते हैं डायनेमिक biochemistry में। इम्पोर्टेंस क्या है biochemistry का? Prevent disease and yield growth. Disease से हमें दूर रखती है और ग्रोथ को आगे बढ़ाती है। It help for prevention treatment of disease. Prevention करने में डिसीज़ को और ट्रीटमेंट में उपचार के लिए भी biochemistry मददगार रहती है हम लोगों की। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। Importance of biochemistry in pharmacy. अगर हम Pharmacy के फील्ड में हैं, हम Pharmacy के अंदर ही तो ये पढ़ रहे हैं, तो इसमें ये पूछा गया है कि इम्पोर्टेंस क्या है Pharmacy फील्ड में। ड्रग कॉन्स्टिट्यूशन है इसका पहला important. It is chance of degradation of drug with various temperature. ये बताती है हमें कि कोई भी ड्रग है वो किस टेम्परेचर पे डिग्रेड हो सकती है। Drug modification in the medicinal chemistry help improve efficiency, minimize side effect. Side effect को कम करती है अगर हम इसकी स्टडी करते हैं बायोमोलिक्यूल्स की, biochemistry की। The half life of drug storage, जो हाफ जो हमारे ड्रग की हाफ लाइफ है, अगर उसको हम अच्छे तरीके से समझ जाएँगे कब तक ये डैमेज हो सकता है, तो वो भी हमें बहुत अच्छी तरीके से हेल्प करती है biochemistry हमारे Pharmacy के में फील्ड को आगे बढ़ाने के लिए। ठीक है। Importance of biochemistry in nutrition. Food chemistry give us an idea what we eat. जब हम कुछ भी खाते हैं तो हमें ये बताती है कि आप जो खा रहे हैं वो किस तरीके से हमारी बॉडी में जाता है और वो कितना हेल्दी है हमारी बॉडी के लिए। The nutrition value of food material can also be determined by biochemical test. अगर हम कोई भी बायोकेमिकल टेस्ट करते हैं तो biochemistry के अंदर ही तो आता है, वो ये बता देता है कि इस फूड में कितना अच्छा है, मतलब कितना हमारे लिए सेहतमंद है, कितना ख़राब है, ये सारी चीज़ें। अब importance of biochemistry in medicine, दवाइयों की फील्ड में biochemistry की किस तरीके से इम्पोर्टेंस है कि physiology, biochemistry help to understand the biochemical change. जो biochemistry है वो हमें मदद करती है, बताती है, समझने में ये हेल्प करती है कि जो हमारे बायोकेमिकल, जो हमारे लिविंग ऑर्गन केमिकल है वो चेंज होती हैं, हमारी फिजियोलॉजी जो हमारी फंक्शन के थ्रू जो चेंज हो जाए वो भी हमें बताती है। पैथोलॉजी डिसीज बेस्ड बताती है कि जैसे कि किसी पेशेंट को अलग अलग सिम्टम्स दिख रही हैं तो वो बताती है कि आपको किस तरीके की बीमारी है। ठीक है। New nursing and diagnose, biochemistry में नर्सिंग एंड डायग्नोज में भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि केमी क्लिनिकल biochemistry ये बताती है कि वो जो डिसीज़ है वो किस केमिकल इन्वॉल्वमेंट, किस केमिकल हमारी बॉडी में आने की वजह से आपको वो डिसीज़ हुई है। तो नर्सिंग डायग्नोसिस में भी हेल्प करती है biochemistry. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें and subscribe to my channel. Thank you for watching this video. Take care, bye.